budget पर। देखिए, budget से पहले आपको एक शब्द जानना बहुत जरूरी होता है जिसका मतलब होता है फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी किसकी पॉलिसी है? तो गवर्नमेंट की पॉलिसी है, ठीक है। और गवर्नमेंट की पॉलिसी रिलेटेड टू what? कोई सरकार अगर नीति बना रही है तो उस नीति के पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या होगा? कुछ ना कुछ उद्देश्य होगा। जैसे मान लो कि अगर सरकार टैक्स से रिलेटेड, कर से रिलेटेड कोई निर्णय ले, मान लो सरकार सब्सिडी से रिलेटेड कुछ निर्णय ले, तो सरकार का जो यह निर्णय है, चाहे वो टैक्स से रिलेटेड हो, चाहे वो सब्सिडी से रिलेटेड हो, या फिर अन्य निर्णय जो सरकार लेती है, तो उस निर्णय, उस निर्णय को लागू किसके द्वारा करवाया जाता है? तो budget के द्वारा, ठीक है। तो फिस्कल पॉलिसी का मतलब है कि सरकार के द्वारा लिया गया निर्णय, और निर्णय किससे संबंधित? तो कर से संबंधित। निर्णय किससे संबंधित? तो सब्सिडी से संबंधित। निर्णय किससे संबंधित? तो खर्च कहां करेंगे, इससे संबंधित। तो ये सारे जो निर्णय होते हैं सरकार के, इसको हम कहते हैं फिस्कल पॉलिसी, ठीक है। अब इस फिस्कल पॉलिसी, ये तो निर्णय है सरकार के, इस फिस्कल पॉलिसी को हम लागू कैसे करवाएंगे, हम कैसे कर से संबंधित जो सरकार ने डिसीजन लिया उसको लागू करेंगे, हम कैसे सब्सिडी से संबंधित सरकार ने जो निर्णय लिया उसको लागू करेंगे, हम कैसे सरकार ने कहां क्या खर्च करेगी इससे संबंधित जो निर्णय लिया, मान लेते हैं रक्षा क्षेत्र में सरकार को इतना खर्च करना है, सरकार ने ये सोचा है, सरकार ने ये डिसीजन लिया है, सरकार ने सोचा है कि हमको फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में, दवाइयों के क्षेत्र में इतना खर्च करना है, तो ये सारे निर्णय लागू कैसे होंगे? तो ये सारे निर्णय लागू होंगे budget के माध्यम से। यानी budget क्या है? तो budget फिस्कल पॉलिसी को लागू करने का एक क्या है, दस्तावेज है। तो budget एक दस्तावेज है। इसमें क्या होता है budget में, देखिए जो दो बातें होती हैं कि भैया budget का मतलब क्या होता है। budget का मतलब जैसे मान लो कि अगर आपको शादी के लिए budget बनानी है अपनी बहन की, तो शादी का budget आप पहले बनाएंगे, शादी के पहले या शादी के बाद? शादी के बाद क्या budget बनाना है, जो budget बनता है घर वालों के द्वारा वो पहले बनता है, ठीक है। तो आने वाला जो वित्तीय वर्ष है, वित्तीय वर्ष कहने का मतलब है कि 1 अप्रैल से 31 मार्च का जो वित्तीय वर्ष है, यह वित्तीय वर्ष में हम कितना खर्चा करेगी सरकार और कितना सरकार को आय आएगा, यानी सरकार कितना कुल खर्च करेगी और सरकार को कितना रेवेन्यू मिलेगा। तो ये सब कुछ गा में होगा, क्योंकि ये सब कुछ क्या है, फ्यूचर टेंस में है। तो सरकार आने वाले वित्तीय वर्ष में, यानी 2024-25 जो स्टार्ट होगा 1 अप्रैल 2024 से और एंड होगा एक 31 मार्च 2025 तक, तो आने वाले एक वर्ष में सरकार कितना खर्च करेगी और सरकार को क्या इनकम होगा, इसके लिए हम एक दस्तावेज प्रस्तुत करते हैं जिसको हम budget कहते हैं।
ठीक है, budget शब्द का संविधान में प्रयोग नहीं है। संविधान में जो प्रयोग है वो है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, वार्षिक वित्तीय स्टेटमेंट या दस्तावेज। ठीक है, अब यहां पर दो कॉन्सेप्ट हमको समझना है। दो कॉन्सेप्ट हमको क्या समझना है? सबसे पहले तो देखो, एक फिनेंशियल ईयर के बारे में बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होता है कि सर ये जो फिनेंशियल ईयर है, एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च का जो फिनेंशियल ईयर है, ये क्यों नहीं हम बदल सकते? देखो, एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च का जो वित्तीय वर्ष है ना, ये ब्रिटिश काल का है, यानी ब्रिटिश ने, ब्रिटिश शासन ने इस फिनेंशियल ईयर को स्टार्ट किया था। ठीक है, क्योंकि ये जो उनका जो फिनेंशियल ईयर था, यानी जो ब्रिटिश का लंदन में जो फिनेंशियल ईयर होता था, उसके साथ ही भारत के फिनेंशियल ईयर को अलाइन कर दिया था 1867 में। ठीक है, 1867 में इसको अलाइन कर दिया ब्रिटिश ने कि 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक होगा। तो क्या ऐसा कोई कमेटी नहीं बना भारत में जिस कमेटी ने रेकमेंड किया कि इसको चेंज कर दो, जनवरी से दिसंबर कर दो? यह भी तो हो सकता है। तो इसके लिए कमेटी बनी, शंकर आचार्य कमेटी बनी, और उन्होंने 2016-17 में शंकर आचार्य समिति ने यह रिकमेंडेशन दिया था कि भाई हमको क्या करना है, हमको वित्तीय समिति, वित्तीय जो ईयर है उसको चेंज कर देना है। तो इसका रिकमेंडेशन 2016-17 में आया था, लेकिन वो चाहते थे कि क्या बन जाए ये, वो चाहते थे ये जनवरी से दिसंबर बन जाए, क्योंकि हम लोग नया साल भी वैसे ही मनाते हैं, तो भाई सब कुछ जनवरी से दिसंबर कर दो। ठीक है, रबी खरीफ के क्रॉपिंग सीजन की तरह इसको भी जनवरी से दिसंबर कर दो, इसको अप्रैल से मार्च लेकर क्यों जा रहे हो? लेकिन ये जो है <coughs> इनके रिकमेंडेशन को माना नहीं गया, राज्य भी इसके फेवर में नहीं थे, क्योंकि ढेर सारी चीजें चेंज करनी पड़ती। अब पूरा जो आंकड़ा है अभी इसका लिया जाता है यहां से यहां तक, अब पूरा सॉफ्टवेयर, पूरा जो प्रैक्टिस है, सब कुछ चेंज करना पड़ता, इस कारण से इस रिकमेंडेशन को नहीं माना गया। ठीक है, हालांकि 2020 में कोरोना के समय यह एक फेक न्यूज आया था कि हम फिनेंशियल ईयर को चेंज कर रहे हैं, लेकिन वो सही नहीं था। ठीक है, तो ये तो हो गया budget के बारे में बात। अब हम जो दूसरी बात करना चाहते हैं वो क्या है? दूसरी बात जो हम करना चाहते हैं उसका संबंध है वोट ऑन अकाउंट से। ठीक है, इसके बाद हम समझेंगे जो इस बार हमारा पेश हो रहा है, इस बार जो हमारा पेश हो रहा है वो क्या है? Interim budget. ये है लेखा अनुदान, इसको हिंदी में कहते हैं लेखा अनुदान, आपने पॉलिटी में इसको पढ़ा होगा। ठीक है, लेखा अनुदान का मतलब क्या होता है? देखो, होता क्या था कि 2017 के पहले, 2017 के पहले जो budget पेश किया जाता था वो फरवरी के लास्ट वर्किंग डे में होता था। यानी अगर हम बिफोर 2017 चलते हैं तो budget कब पेश किया जाता था? फरवरी के लास्ट वर्किंग डे में।
ठीक है। अब जब लास्ट वर्किंग डे में इसको पेश किया जाएगा तो ध्यान दीजिए, जब इसको लास्ट वर्किंग डे में पेश किया जाएगा तो इसको पास होना पड़ता है। और आपने पढ़ा होगा कि budget को पास होने में सिक्स स्टेजेज है, यानी उस पर जो संसद है उसमें डिस्कशन भी होता है। तो छह स्टेजेज है इसको पास करने में, और छह स्टेजेज को पास करने के बाद जो टाइमिंग हो जाती थी वो मई हो जाती थी, यानी मई महीने तक चला जाता था। लेकिन हमारा वित्तीय वर्ष जो है वो तो कब तक है, एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक है। यानी पिछले साल जो हमने budget बनाया वो तो 31 मार्च तक खत्म हो गया। अब उसके बाद इस budget को पास होते होते हो गया मई महीना। तो अब एक बात बताइए, इस मार्च महीने के बाद जो खर्च होगा उस खर्च को कैसे किया जाएगा, क्योंकि पिछले वाला budget का तो वैलिडिटी ओवर हो गया, तो इस खर्च को हम कैसे करेंगे? तो इस खर्च को करने के लिए फिर क्या करना पड़ता था, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से कुछ पैसा निकालना पड़ता था ताकि स्टाफ की सैलरी देना पड़े, ताकि इलेक्ट्रिसिटी बिल देना पड़े, होगा ना। अब आप budget पास कर रहे हो तो मई चला गया, अब हमारा तो 31 मार्च को खत्म हो जाएगा फाइनेंशियल ईयर, तो फिर हम अप्रैल मई में क्या करेंगे, फिर हम उस, उस समय कैसे स्टाफ को सैलरी देंगे, क्योंकि budget तो पास है नहीं। तो इसके लिए क्या करना पड़ता था कि गवर्नमेंट को कंसोलिडेट, मतलब अपने मन से तो गवर्नमेंट नहीं कर सकती ना, अपने मन से तो government consolidated fund of India से नहीं निकाल सकती, क्योंकि budget का जो प्रोसेस है वो तो चल ही रहा है, ठीक है। मान लो स्टाफ सैलरी देनी है, इलेक्ट्रिसिटी बिल देना है, कैसे देगा फिर सरकार? तो इसके लिए जो एक प्रावधान आया, ठीक है, उस प्रावधान का मतलब था, उस प्रावधान का नाम था वोट ऑन अकाउंट। तो सरकार खुद से पैसा नहीं निकाल सकती थी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, इसीलिए सरकार ने एक प्रावधान लाया जिसको कहा गया वोट ऑन अकाउंट। <coughs> इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि लोकसभा, लोकसभा को जो है वो लोकसभा ने सरकार को अलाउ कर दिया कि वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से कुछ खर्च कर सकते हैं जब तक budget पास नहीं हो जाता है। यानी मार्च के बाद जो अप्रैल मई का महीना है जिसमें budget पास हो रहा है, इस दो महीने के लिए यूजुअली अलाउ कर दिया गया लोकसभा के द्वारा सरकार को कि वो खर्च कर सकते हैं, ठीक है। और इसी को कहा गया वोट ऑन अकाउंट। तो ये यूजुअली दो महीने के लिए होता था, ठीक है, क्योंकि 31 मार्च के बाद दो महीना हो गया, तो दो महीने के लिए होता था, और दो महीने के लिए सरकार जो है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल सकती थी। यानी 12 महीने के लिए पूरा पैसा चाहिए तो दो महीने के लिए कितना निकाल सकती है, एक बटा छह पैसा। यानी अगर सौ रुपए budget में सरकार रखी है या साठ रुपए रखी है तो दस रुपए निकाल सकती थी, ठीक है। दो महीने के लिए जो खर्च था उसको निकाल सकती थी। इसी को कहा गया वोट ऑन अकाउंट। यहां पर आप एक बात और भी ध्यान दीजिएगा कि संविधान ने ऐसा कोई भी दिन budget को पेश करने के लिए फिक्स नहीं किया हुआ है, ठीक है। हम हालांकि पहले जो budget जो प्रस्तुत करते थे वो फरवरी के लास्ट वर्किंग डे में होता था। लास्ट वर्किंग डे में करिए, फर्स्ट वर्किंग डे में करिए, संविधान में इसका वर्णन नहीं है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। ऐसा बोल दे कि संविधान में इसका वर्णन है, संविधान में संशोधन किया गया इस डेट को चेंज करने के लिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो एक कॉन्सेप्ट आता है उस कॉन्सेप्ट को कहा जाता है interim budget. Interim budget का मतलब क्या होता है भाई? Interim budget kya hota hai? क्या इससे पहले भी interim budget पेश किया गया है? इसका मतलब क्या होता है? इस सारी चीजों को समझना है। अब सबसे पहली बात है कि संविधान अंतरिम budget को डिफाइन नहीं करता है, ठीक है। संविधान में अंतरिम budget से लेकर के कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन जब इलेक्शन ईयर होता है या फिर कोई एक्सट्रीम सिचुएशन आ गया, मान लो सरकार ही कोलैप्स कर गई, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, उस समय बहुत अनइथिकल होगा, मान लो इलेक्शन ईयर है तो इस समय तो बहुत अनैतिक होगा ना कि सरकार जो है वो budget पेश करे और उसमें लोक लुभावन चीजें लेकर आ जाए। जैसे जितने भी विद्यार्थी bpsc wallah में हैं सबको सरकार ने कह दिया कि सबको जो है वो दो ग्राम सोना मिल जाएगा, सबको कह दिया सबको लैपटॉप बांट देंगे। तो ये बहुत अनइथिकल होगा कि जब इलेक्शन ईयर चल रहा है या फिर कोई एक्सट्रीम कंडीशन है, उस समय सरकार budget पेश करती है और budget पेश करके कोई पॉपुलिस्ट मेजर लेकर आ जाती है, लोक लुभावन वाली चीजें, जैसे लैपटॉप दे देंगे, जैसे सोना दे देंगे, फ्री कर देंगे सब कुछ। <coughs> अगर ऐसा मेजर लेकर आ जाएगी तो यह अनएथिकल इसलिए माना जाएगा क्योंकि जितना वोटर्स हैं सब तो उन्हीं को वोट दे देंगे और इलेक्शन ईयर में ऐसा हुआ है। इस कारण से इस अनएथिकल जो प्रैक्टिस है इससे बचने के लिए क्या लाया गया, इससे बचने के लिए जो है वो अंतरिम budget लाया जाता है, ठीक है। यह भी उसी तरीके का होता है, इसको भी उसी तरीके से प्रेजेंट किया जाता है और यह एक साल के लिए वैलिड होता है, ठीक है। लेकिन इलेक्शन ईयर और एक्सट्रीम जो कंडीशन के ईयर में इसको लाया जाता है ताकि अनएथिकल प्रैक्टिस से बचा जा सके। इसमें भी सेम प्रोसेस होगा, इसमें भी एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट आएगा, इसमें भी फाइनेंस बिल आएगा, अप्रोप्रिएशन बिल आएगा, खर्च कहां से करें, पैसा कहां से जुगाड़ें, ये सारे बिल इसमें भी आएंगे। छह स्टेज इसमें भी पास किया जाएगा। और लेकिन यहां पर यह है, यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि लेकिन जो है यहां पर अब जब बहुत interim budget जो है वो बहुत, मतलब जैसे कि इसका वैलिडिटी जो है ना वो तो एक साल के लिए होता है, ठीक है, ये वैलिडिटी एक साल के लिए होता है। लेकिन, लेकिन इसमें एक चीज क्या है कि जब सरकार मान लो चुनकर नई सरकार आ गई तो वो वापस से प्रेजेंट कर सकती है budget को। तो इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि भाई जो अनएथिकल प्रैक्टिस है, जो लोक लुभावन वादे हैं, उस वादे को इलेक्शन ईयर में ना किया जाए, इससे बचने के लिए अंतरिम budget लाया जाता है।
अंतरिम बजट हालांकि पूरे एक साल के लिए वैलिड होता है, ये ध्यान दीजिएगा, पूरे एक साल के लिए वैलिड होता है। ये रेगुलर जनरल बजट की जैसा ही है, लेकिन जब भी सरकार नई चुन करके आती है तो वो फुल फ्लेज बजट प्रस्तुत करती है। ठीक है, इस चीज को आपको <coughs> ध्यान में रखना है। अगला आपके मन में सवाल होगा कि क्या इसको कभी पहले पेश किया गया है? तो हाँ, 2004 में यशवंत सिंह के द्वारा इसको पेश किया गया। फिर 2009 में जो प्रणब मुखर्जी थे वित्त मंत्री, उनके द्वारा इसको पेश किया गया। 2014 में पी चिदम्बरम के द्वारा इसको पेश किया गया। 2019 में इसको पीयूष गोयल जी के द्वारा भी पेश किया गया। ठीक है, तो ये सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजें जो है वो interim budget से संबंधित बातें थी। तो आपको समझ में आ गया मामला। अब देखो, जैसे मान लो कि 2000 जो 24 का कौन 24 का जो आएगा मामला, जैसे 2024 है, इलेक्शन ईयर है, तो इस बार सरकार क्या पेश करेगी? अंतरिम बजट। और उसके बाद जब इलेक्शन हो जाएगा, जो भी सरकार बनेगी वो एक फुल फ्लेज बजट पेश कर सकती है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है पूरा। तो इस चीज को आपको समझना है। जैसे देखो, जो रिसेंटली है वो 2019 में जो फिनेंस मिनिस्टर थे पीयूष गोयल, उन्होंने interim budget पेश किया था। ठीक है, लेकिन 2019 के मई महीने में फिर से मोदी जी चुन करके आ गए, तो फिर जनरल इलेक्शन के बाद जो है, जो मतलब मई जून जुलाई में जो जनरल इलेक्शन हुए उससे फिर से चुन करके आ गए। उसके बाद फिर से निर्मला सीतारमन जी ने एक फुल फ्लेज जनरल बजट पेश कर दिया सेवनटीन्थ लोकसभा में। ठीक है, तो ऐसा ही कॉन्सेप्ट है पूरे तरीके से कि इलेक्शन ईयर में और एक्सट्रीम कंडीशन के ईयर में इस प्रकार की चीजें की जाती है, जब सरकार कोलैप्स कर जाए या फिर जब चुनावी वर्ष हो। इसी को कहते हैं हम interim budget या अंतरिम बजट। ठीक है, तो इस बार जो पेश होगा वो अंतरिम बजट ही होगा। ध्यान रखिएगा, इसकी इसकी वैल्यू भी रेगुलर बजट के जैसे ही होती है, इसकी वैल्यू भी पूरे एक साल के लिए होती है, लेकिन इसमें अनएथिकल प्रैक्टिसेस से बचा जाता है, पॉपुलिस्ट मेजर्स नहीं लाए जाते ताकि वोटर इन्फ्लुएंस ना हो, वोट देने वाले इन्फ्लुएंस ना हो। ठीक है, और ऐसी प्रैक्टिस पहले भी हुई है, ये भी ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि इसी बार हो रहा है। क्लियर है? तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखने का मतलब है। ठीक है।